नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पंजाब के लुधियाना में रविवार सुबह गैस लीकेज से 11 लोगों की मौत हो गई। मृतकों में 5 महिला और 4 पुरुष समेत 2 बच्चे शामिल थे। बच्चों की उम्र 13 और 10 साल है। हादसा शहर के ग्यासपुरा इंडस्ट्रियल एरिया के नजदीक एक इमारत में बने मिल्क बूथ में सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट पर हुआ। लुधियाना की एसडीएम स्वाति ने बताया कि गैस रिसाव के बाद 12 लोग बेहोश भी हो गए। घटना के बाद मेडिकल, फायर ब्रिगेड, पुलिस और एनडीआरएफ की टीमें मौके पर पहुंच गई है। बीमार हुए लोगों को जिला अस्पताल ले जाया गया है। यहां की विधायक राजेंद्र पाल कौर ने कहा कि इमारत में मिल्क बूथ खुला हुआ था और जो भी सुबह यहां दूध लेने गया वह बेहोश हो गया। प्रशासन ने इमारत के आसपास 1 किलोमीटर के इलाके को सील कर दिया है। रिहायशी इलाके में बनी इस बिल्डिंग के 300 मीटर के दायरे में कई लोग बेहोशी की हालत में मिले हैं। आसपास के घरों और ढाबों के लोग भी बेहोश हुए हैं। प्रशासन ने ड्रोन की मदद से आसपास के इलाकों में सर्च अभियान चलाया। लुधियाना के पुलिस कमिश्नर मनदीप सिद्धू ने बताया कि घटना वाली इमारत से सभी लोगों को निकाला जा चुका है। इलाके में रहने वाले कपिल कुमार नाम के एक व्यक्ति ने बताया कि उनके परिवार के 5 लोगों की मौत हो गई है। कपिल ने बताया कि जब गैस लीक हुई उस समय परिवार के लोग सो रहे थे। उसी दौरान गैस के असर से उनकी मौत हो गई। अभी तक यह पता नहीं चल पाया है कि इलाके में किस गैस का रिसाव हुआ और इसकी वजह क्या है। हालांकि शुरुआती जांच में गैस की बदबू सीवरेज गैस जैसी पाई गई। अब गैस की जांच के लिए मशीनें मंगवाई गई है। पुलिस कमिश्नर मनदीप सिद्धू ने बताया कि सीवर में तेजाब की वजह से ऐसा हो सकता है या अंदर किसी केमिकल की मौजूदगी इस गैस की वजह हो सकती है। हालांकि जांच के बाद ही औपचारिक तौर पर कुछ कहा जा सकता है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।